Hello everyone, welcome back to Martina's activity. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे हो, मैं भी अच्छी हूँ। आज एक बहुत ही बढ़िया रेसिपी बनाऊंगी, चलिए फ्रेंड्स साथ में बनाते हैं। ये Chicken Kala Bhuna है। ये बहुत ही फेमस रेसिपी है, शायद बहुत कोई जानते हैं, बट सबका प्रोसीडियर अलग रहता है बनाने का। मैं अपना प्रोसीडियर शेयर करती हूँ, आशा करती हूँ आप लोगों को पसंद आती है। तो चलिए मैं कैसे बनाती हूँ आज मैं वही शेयर करने वाली हूँ। ये आप मटन से भी बना सकते हो। Chicken Kala Bhuna बनाते चलिए। यहाँ पे मैं 500 ग्राम्स Chicken ले चुकी हूँ। अब इसे अच्छा से मैरिनेट कर रही हूँ मैं सॉल्ट, चिली पाउडर और half teaspoon ginger garlic paste के साथ। तो इसे अच्छा से मैं मिक्स कर रही हूँ। मिक्स करके कुछ देर मैरिनेट करने के लिए इसे ढक के छोड़ दूँगी। अब यहाँ पे एक पैन ले चुकी हूँ, इसमें 1 टेबलस्पून ऑयल दी और इसमें ये Chicken को थोड़ा सा मैं ग्रिल कर लूँगी। Chicken को ऑलमोस्ट मैं, अ, 1 आवर मैरिनेट के लिए छोड़ दी थी। मैरिनेट करने से ना Chicken में फ्लेवर बहुत अच्छा आता है, ये मेरा कहना है। देखिए ऐसे ढक ढक के उलट पुलट के कुछ देर इसे अच्छा से ग्रिल कर लेंगे। इस तरीके से एक, अ, रेडिश मार्क्स आने तक ये बहुत अच्छा फ्लेवर देता है और आप लोग इसी तरीके से एक बार ट्राई करना। तो चलिए अब बनाती हूँ एक स्पेशल मसाला Chicken Kala Bhuna के लिए। यहाँ पे 1 टीस्पून ज़ीरा, हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर, ये जायफल है, ये बहुत थोड़ा, ये जायत्री है, जावित्री और जायफल बहुत थोड़ा थोड़ा, 3 इलायची और एक टुकड़ा दालचीनी का है, थोड़ा छोटा छोटा मैं तोड़ चुकी हूँ। और वहाँ पे 3 सूखी मिर्च है, मैं उसे भी तोड़ चुकी हूँ। अब, आ, ये मसाला बहुत ही एक कंपलसरी मसाला होता है Chicken Kala Bhuna के लिए, या फिर मटन काला भुना भी बना सकते हो आप लोग। अब इन सबको अच्छा से ड्राई रोस्ट करना है। ड्राई रोस्ट करके इसे अच्छा से पाउडर बना के मैं एक कंटेनर पे रख देती हूँ, इसे बाद में यूज़ करेंगे। देखिए Chicken भी ऑलमोस्ट यहाँ पे ग्रिल हो चुका है और 50 टू 60% तो कुक हो ही जाती है। Chicken कुक होने में ज़्यादा वक्त थोड़ी ही लगती है। तो चलिए अब इसे अच्छा से उलट पुलट के मैं एक डिश पे निकाल के रख देती हूँ और एक मसाला बनाते हैं Chicken के लिए। यहाँ पे मैं जिंजर गार्लिक पेस्ट ले ली 1 टेबलस्पून, ये धनिया पाउडर है 2 टीस्पून, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, मिर्च पाउडर 1 टीस्पून, सॉल्ट आप अपने टेस्ट के हिसाब से दे देना। और यहाँ पे मैं 1 टीस्पून वो जो रोस्टेड मसाला मैं करके रखी थी उसमें से 1 टीस्पून अभी दे दी, बाकी का मैं बाद में यूज़ करूँगी। इसे पानी से थोड़ा मिक्स करके रखती हूँ।
अब मैं एक कढ़ाई पे ऑयल ले ली, मैं इसी में बरिस्ता बनाई थी फ्राइड अनियंस में वही ऑयल यूज़ करूँगी। उसमें हाफ़ टी स्पून शुगर डाली हूँ कैरामलाइज्ड होने के लिए, और जो मसाला का पेस्ट बना के रखी थी वो दे दी, एक तेज़पत्ता दे दी। अब इन सबको अच्छा से फ्राई करूँगी। मैं बरिस्ता पहले से बना के रख चुकी हूँ। दो मीडियम अनियंस का बरिस्ता मैं हाफ़ के जी Chicken के लिए बना के रखी हूँ। अच्छा से स्लाइस्ड करके बरिस्ता सभी को बनाना आता है, इसीलिए मैं उतना शेयर नहीं की। देखिए अब मैं वो जो रोस्टेड Chicken था जो फ्राई की थी, अब उसी मसाले में डाल दी। मसाले को ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है, बस अब Chicken के संग कुछ देर इसे अच्छा से मिक्स करना है। तो आप लोग भी ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, ये बहुत यमी लगती है। देखिए कुछ देर मिक्स करने के बाद यहाँ पे जो मैं बरिस्ता बनाई थी, अब इनमें से बरिस्ता को अच्छा से क्रश कर लीजिएगा थोड़ा-थोड़ा हाथों से, और डाल दूँगी उसमें। अब इसी बरिस्ता के संग मैं Chicken को अच्छा से फ्राई करूँगी कुछ देर। मीडियम फ्लेम पे कीजिएगा। मैं, ये मेरा टिप्स एंड ट्रिक्स है, मेरी सोच है कि मीडियम फ्लेम पे कुकिंग बहुत ज़्यादा ही अच्छी होती है। हाई फ्लेम पे वो रोटी हो, पराठा हो या कोई भी करी हो, उतना स्वादिष्ट नहीं होता है। तो थोड़ा देर फ्राई की, उसके बाद में पानी ऐड कर दी क्योंकि बरिस्ता ऑलरेडी फ्राइड था। ज़्यादा फ्राई करूँगी तो एक कड़वापन आ जाएगी। अब बस पानी के संग इसे मीडियम फ्लेम पे कुछ देर ढक ढक के कुकिंग करूँगी तो Chicken भी कुक हो जाएगी। यहाँ पे मैं थ्री ग्रीन चिलीज़ दी बीच से जस्ट स्लिट करके। तो देखिए कुछ देर में ढक दी थी। ऑलमोस्ट पानी ड्राई हो चुका है, seventy to seventy five percent. इसी कंसिस्टेंसी पे ही मुझे चाहिए। अब इसे अच्छा से कुछ देर फ्राई करूँगी मैं। फ्राई करने की भी तो ज़रूरत है ना, तभी वो मसाला जिस कंसिस्टेंसी पे मुझे चाहिए वही आएगी। है ना, बहुत सिंपल और बहुत क्विक बनने वाली chicken Kala bhuna। बहुत लोग इसमें चाय पत्ती के भी पानी ऐड करते हैं, बट मैं इसे ऐसे ही प्रेफर करती हूँ। अब मैं यहाँ पे टू टीस्पून वही रोस्टेड मसाला ऐड कर दी जो मैं बना के रखी थी। ये मेन मसाला है chicken Kala bhuna के लिए। ये मसाले के बिना ये Chicken बहुत ही इनकम्प्लीट हो जाती है। And barista is the second most important. ये दोनों चीज़ बहुत ही कंपलसरी होती है। इसमें कलर भी आती है एंड फ्लेवर भी देता है। And the most important tricks to give colour is sugar. मैं जो ऑयल पे दी वो कैरेमलाइज हुआ। तो चलिए रेडी हो चुका है हमारा Chicken.
और डिश आउट कर देते हैं। बहुत अच्छा एरोमा आ रहा था, बहुत अच्छा खुशबू आ रहा था। वो मीन्स ऑल टुगेदर बरिस्ता, देन वो रोस्टेड स्पाइसेस, बहुत बहुत ही यमी बनती है। फ्रेंड्स, आप लोग एक बार ज़रूर से ट्राई करो। आई बेट आपके फैमिलीज़ बहुत खुश हो जाएंगे। और जो वाइफ्स अपने हस्बैंड को खुश करना चाहते हो, ये रेसिपी तो ज़रूर ही बनाना। And the chicken kala bhuna is ready to serve with paratha, puri, naan, pulao, rice, ये सभी के संग जाता है। आप लोग ज़रूर ज़रूर से ट्राई करना और अपना फीडबैक मुझे देना मत भूलना। मुझे बहुत अच्छी लगती है आप लोगों की कमेंट्स और ज़्यादा मोटिवेट होती हूँ। आप लोग कमेंट्स करना। आज की रेसिपी कैसी लगी बताइएगा ज़रूर। अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक, कमेंट, शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, फॉलो करना भी मत भूलना फेसबुक से। तो चलिए आज के लिए इतना ही, फिर मिलते एक नए दिन नए वीडियो के संग। तब तक आप लोग भी सावधानी से रहो, एंजॉय करो। टेक केयर, टाटा।